शिमारू के नई वीडियोज के लिए सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाना न भूलें वो चूले चूके तक जा सकता है और मैं जो इस घर का बड़ा हूँ मेरा दोस्त नहीं क्यों भाईया इस इलाके में दस दस कोस दूर तक लोग जानते हैं कि रहीं किता शरीफ आद्मी है मतलब यह कि तुमने क्या दिया कि यह शरीफ है और धानेशवर नहीं और मान लें घुझना तुम हद से बाहर जा रहे हो भाईया गुस्ता ठंडा करो हमें देखने से अगर तुमारा जी जलता है तो आएंदा इस घर में हम कभी नहीं आएंगा लेकिन हमारी एक ही हिलते जाए कि गोविंदा और आप दोनों एक ही लहू एक ही मा के जाए हो मुसीबत में न मैं काम आऊंगा न धनिश्वर काम आएगा तो सिर्थ तुम्हारा अपना लहू काम आएगा भाया मत जाने दोस्ते लोकलो से प्लीज भीया लोकलो कान खोल कर संलोको विंदा तुमने मेरे दोस्त का अपमान किया है तुमको उससे जाकर माफी मांगनी होगी तब रहीम इस घर में आ सकता है किसी के भी कदमों पर नाक रगड़ सकता हूं सिर्फ तुम्हारी कहने पर नक्षमन की तरह अपने सीने पर शक्ती जहल सकता हूं लेकिन उस पापी धनेशोर के सामने नहीं जुख सकता हूं वह कमीना आए कुटा है नीचे साला को भाइया मुझे गलत मत समझो मैं तुम्हारा भाई हूं भाई कोई दुश्मन नहीं हूं कोई दुश्मन नहीं हूं मैं तुम्हारा कोई दुम्हार चलिटो जी तुम्हारा कोई दुम्हा रभाई वन्य। पर दूलिधा कोई दुदार रखित्वmas प्रफू छोटा रफू पर बढ़ा रफू रफू यह सुई भी बड़ी गदब किजिर है कसम से कभी सुई से धागा निकल जाता है कभी सुई निकल जाती है कुछ समझ महीं नहीं आरा खाहा जाू लो हस रहा अच्छा असलो मेरी तो जिंदगी लिखी हुए फटी हुई चदर याप पर मा ठीकी कहती है तुम बहुत बिगाड़ते हो अच्छा तो दो दिन के लिए तुम यह हाई हो और माने तुम अब भेन भविक कान भर दी है 25 किलो मेटर दूर है मेरा बना जा रहा है किसका पहली दर्वाजा खोल घर तुम्हों उससे जलते हो तो मैं आइस का दूंगा ही निए अफर बनता ही निए बोटौ प्रेसाएब जाओ मैं यह अग्या जाओ मैं प्राइब इस फटाफ करें YOUR क्रेट शुपाफ अरे क्या अंग्रेजी में गाली दे रहा है तारीफ कर रहा है अब तो रूजी आती रहेंगी जीजा जी का ट्रांसवर हो गया अपने थानेदार के साले का खिताब तो मिली गया कॉलेज के सलाना जलसे पर अब रहीम और उसके साथ ही अपना प्रोग्राम पेश करेंगे की अूपराम के बालसे लादेusta क्यूट कर दो तो तुनिया के हर इनिसान का वबा कढ़ंगे है धरम और इमान का तरर पड़ा ही होता है तरर पड़ा ही होता है जब प्रिथी का पहल हूँ वो चाहे वो तेरा लहूँ या मेरा लवो, मेरा लवो या लवो, मेरा लवो अगर कुदा ये थोचता की मां के तर पड़ा जो हो तो कौन हो रोकता अगर कुदा ये थोचता की मां के तर पड़ा जो हो तो कौन हो रोकता अगर विखाता जाहता हरां का जगवे राज हो तो कौन हो रोकता दिलों में पूट डालना तो काम है पैमान का लहू का रंग एक है दुनिया के हर दिमान का दर पड़ा ही होता है जब किसी का पने लहू वो चाहे हो तेरा लहू मेरा लहू मेरा लहू मेरा लहू प्यार की पुर्वाईया चले तो पूछे कब बता हिंदु या मुसल्मान का करम की धूप जब खिले तो पूछे कब बता प्यार की पुर्वाईया चले तो पूछे कब बता हिंदु या मुसल्मान का करम की धूप जब खिले तो पूछे कब बता हरव या हिंदु आनिका दिलों में पूट डालना तो काम है नादान का लहू का रंगे है दुनिया के हर इनसान का तरर पड़ा ही होता है तरर पड़ा ही होता है जब किसी का बने लहू वो जाहे हो तेरा लहू है या या य्वयता करना अखेजित मेरा या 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 घा या घंके लाइजा ङलए तो ज़ए जंड़ा गोणा यहा तो कॉंसा क्लास्ता हर आपको गुरू पार्टी देख रही है क्या क्या देख रहे लिए बाप ललेट क्यों है लगता है कॉलेज में नई है ऐसे मुझे भी लग रहा है आने दे भीड़ो हाट डालके देखता हूं चोड़ मुझे मैं कहती हो छोड़ मुझे छेनव एक बार जिसका पकड़ लेता बेवी फिर जिंदगे में नहीं चोड़ता क्या वाँ क्या मुलाइम हाथ है कहीं हाथ में मोच तो नहीं आ गई वाँ आने वे तेरा बाप है वे क्या मुलाइम कंदा है कहीं कंदे में मोच तो नहीं आ गई अगर जो राजमाईशी करनी है तो किसी मर्द के साथ कर चल रहे चल रस्तनाप अज़सम तो एक काम कर चल मैं आता हूं प्लीज जड़ा मत करो इन गुंदों की मुँ मत लगो है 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 अब कर नाम है को इंदा है थैंक्स अच्छ मैं कि अज़िए अब बंबाई के पटटे यह नव्टन की लिए कह जा रहा है गाव में मुझरा करवाएगा के इन छोकरों से अबे अधकन अबेव भेड़ो अगर दुबारा मेरी गल्फण की तरफ देखाना तो आइसा फिरा डालूँगा क्या अइसा तड़ी पर करूँगा कि फिर दुबारे शेर में नदर नहीं है समझा अबे तड़ी पार तो लोग हुआ है कि बेड़ो चैनों तुझे नी छड़ेगा क्या कि या बात है क्यों शोर मचा रखा है दोसो देखे दो हजार लिक वालिया मालिक पैसे लेने हैं तो लो नहीं तो दफाओ जाओ यहांसे बिखारी कहीं के लगांगुठा मालिक माम कर दो मालिक माम कर दो पैसे तो मैं वसूल करी लोगा क्यों मचा रही है पैसों की वसूली तो करने देश तो मेरी दो धनेस्वार चीडिया और आपकार कर दो दो आधा मां की मूर्ति लाया हूं अरे जब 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 गीओ वैसे मेरी दुर्गा तो तो यहां मा आ गया साला कर्चा जाओ में 25-50 चम्चे मरे होंगे तो इस कर्चे का जनम हुआ होगा तो मेरे कितना ख्याल रखते हो अरे क्यों न रखू मा जब से तेरे इन चर्णों का आशिरवाद लेके मैंने धंदा शुरू किया है मा दिन दूनी राज चौगनी तरक्टी हो रही है तेरी दयासे मैंने एक गाली और खरीद ली अरी वाह लेकिन मा सबसे पहले तुझे और धरम भाया को इस गाली में बठाके तीरो त्यात्रा ले जाऊंगा मैं समाज सुधार के काम कर रहा है और गाव में एक मंदीर भी बनवा रहा है मंदिर स्मिती का चेर्मन हमने धरम भाया को बनाया ऑर साला चंदम मां के पास जमा कर रहा हो वाह वह वाह वबड़ घाग हो गुरू चंदे के सारे पैसे का गडबलो और घृटाला तुम कर बसेंगे मेरे बड़े भाईया और मेरी माईया यह गोविंदा हमें हमेशा गलता मजता है जोर बस्पन में हमारी मा मर गई हम तुझे अपनी माईया समझते और धरम भाईया को अपने भाईया समझता बड़े भाईया की खेती में काम करते करते कितना पतला नहीं चोड़ेगा तेरे प्यार की कहती रहते हैं और यह हमें जली-कटी सुनाता है कोई और का है तो गोली बाते हैं चुनाने दो, हमने तुम्हें भाई बनाया ना, जलता है, ऐसे ही मज़ाग कर रहे है अरे माईया, हमने तो शहर से कुछ साधू को आवेली में बुलाया लो, आशकल साधू के पिछे पड़ा, कितना भास मारता है अच्छा दर्म बाईया यह मेरे बेटा जू है ना, देवता है देवता आहा, कोई देवता वेफ्टा नहीं है काला नाग है काला नाग, जितना झूखता है उतना ही गहरा काटता है गेख लेना, एक दिन सारी दुनिया जान जाएगी, कि वो धर्म का उतार है दर्मात्मा होता है उन्हीं के अगोश में अरे मेरे यार की अदातों देखो एक हाथ में सुराही और दूसरे हाथ में सुराही दार गतन पीले पीले हरिनाम का प्याला परकाद कुछ बुंदे इदर भी अरे मेरे चुन्यू मुहनू तुम तो जानते हो हम हर चीज मिल बाठ कर खाते हैं बाद में बचा कर जा तम भी खाले ना प्रंतू किंतू चिंतू कपड़ों की तरह आप यार भी तो बजल डालते हैं दन्ना बाबू आज काल आपने धरम को अपना भाई और उसकी मां को अप तो सरकार से ठेक है कैसे लूंगा हं इसलिए मैंने धरम की मा को अपनी म माता जी बना लिया है जंपि करते ख सरकार है चनपी बाश्य चैंपी किसारी चंपी नहीं तो कम हो तो तो तुमआरी हो गांत मैं बदश्या सुसाद मुझे पाइं पॉलू के पठे धनेश्वर से दोस्ती कर लिए उससे अपना भाई बना लिया वो तो मेरा बोला भाई है लेकिन तू तो मेरा लहू है लहू है हा, वो हो तो... आरी, अपने Dance Competition कर, DSL मेरे सरबे कर रह गया. Dance Competition? मैं चला. आरे, किदार? मैं चला, Dance Competition के seat 도 आरे. मेरा सर कोने वन दबाएगा? मुझे बाफ करतो கल दबादूगा. आया候, JSL मेरे सरबी कर.. सुन! कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर dur कर दो कर दूल ओ जाने मन मुझे रब की कसम तुझे चाहता रहूगा जनम जनम तुझे चाहता रहूगा जनम जनम पपरितू पपरुता पपरितू पपरुता रहूगा ओ जाने मन मुझे रब की कसम तुझे चाहता रहूगा जनम जनम ओ जने मन मुझे रब की कसं तुझे चाहता रहूंगा जनम जनम पपरितो पपरुता पपरितो पपरुता ये के चाहताृता हॉ मुझ पे फिदाया हसारे हसी, दिल ये किसी पे ना आया कभी, तेरी अदापे मर गया मैं, मुझ पे तु कर जाने जाना या कि मुझ पे फिदाया हसारे हसी, दिल ये किसी पे ना आया कभी, तेरी अदापे मर गया मैं, मुझ पे तु कर जाने जाना या कि आपना जुदा होगे हम गिता, गिता, ओ गिता, या, या, इल्या, या, ओ जाने मन मझे रब की कसं तुझे चाहता रहूगा जनम, जनम पापारि तु पापरुोसा, पापारि तु पापरुोसा, घर के यार की राह में पहला पहला कदम मैंने देखा तुझे प्यार से जो सनम तेरी आखें जुकी तुझको आई शरम इन ही निगाओं पे हम लुट गए जानां ये प्यार की राह में पहला पहला कदम मैंने देखा तुझे तुझको आई शरम अर्यार मेरी पाहों में जुम आप मेरे होटों को जुम अब ना चुदा होंगे हम गीता गीता ओ गीता मुझे रब की कसम तुझे चाहता रहूंगा जनम जनम मुझे चाहता रहूंगा जनम जनम मुझे चाहता रहूंगा जनम मुझे रब की कसम तुझे चाहता रहूंगा जनम जनम मुझे रब की कसम तुझे चाहता रहूंगा जनम जनम पपरितु पपरुसा पपरितु पपरुसा ने वाओ मलदा आ गया यार किसम से डांस कंपटिशन के आता है यू तो गिताने भी डांस पहुच्छा किया था जे चेलू का जो जो गुरू था भाज़ था जो तो साने बांट की तरह माच ने रहे यह मुझे भी देखने देख ले अगरी बार देख ले इसके बाद ये घोचु लो कि इस इलाके में नजर नहीं आएंगे चलता है झाल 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 जीत कर लाई हूँ दीदी क्या हुआ क्यों इतना शोर मचा रही है दिन भर मदू मखी की तरफ घर के कामकाज का छट तबूने में लगी रहती हो देखो आज तुम्हारी कीता ने कॉलेज में इनाम जीता है तुम मचके हमारे नाम की कीता तुम्हारे इस इनाम जीतने से मुझे बहुत खुशी हुई दीदी आज ये नाम मुझे तुम्हारी वज़े से मिला है खुद बिना पढ़ी लेकी रहकर घर का सारा काम देखती हो तुम्हार बापू को मजबूर करके मुझे कॉलेज में दाखिल करवाया तेरा नाम सारी दुनिया में रशन हो जाए इसलिए भगवान के सामने रोज दिया जलाती हूँ पवित्तरा बेटी सारी जिंदगी दूसरों के लिए दिया जलाती रही अपने लिए तो कभी सोचा ही नहीं इनाम इसे मिला है और खुश हो रही है तू यह तो वही बात हुई कि बेगानी शादी माब्दुल्ला दिवाना इसलिए हमने तुम्हें घर से निकाल देने का फैसल लखिए क्या कहते हो बापू भाई मेरा मतलब है इसका रिष्टे पक्ता कर लिया हाँ हाँ मेरी बहन गाय है गाय लेकिन इसका मतलब यह नहीं कि मैं किसी एहरे गहरे को रसी थामने दूंगी पहले लड़के को मैं देखूंगी कौन है वो लो अरे तुम मुझे बुद्धु समझती हो अरे अपने पड़ोस के गाउं में अवंती बहन का लड़का धरम सिं को विंदा के साथ हां मेरा मतलब धरम सिंग ओ धरम सिंगा शबमा दोगिंतमो सव पापम प्रणित्तों दिव्याकरम तदी संकरारम शिरु सम्नमा मिशशिम सोमसं बुक्तम भूशं दरणी गर्वसं बुक्तम देखमार प्रिक ना चांद चल लग रही है क्या कर रही हो तो इसमें बुरा मनने की क्या बात है तुमें तो मालू मैं कि मुझे मजाक मजाक में सच बात करनी की आदत है चल लेंगे इतनी जल्ली है को तो तुम्हारे भी फेरे करवालू थोड़ा अपना भी ख्याल लखाता या अब वो तेरी शादी में तुम मेरा ख्याल रखना गुर को कि इसके हाथ इतने खुबशृत हैं तो चहरा कितना खुबशूरत होगा जब और शह अब अब हम इसके रूपका ट्वेलर देखा है जब आप से रूपकी पूरी फिल्म देखेंगे ना तो आपकी तो पर घृर ग pencil जाएगी कन मूध कर देैंगे बावी बावी मेरा नाम गोविंदा है मैं हूँ तुमारा इकलोता डालडा लाडला देवर बहुत ही आवारा है ये कई बार हमारी मटकी फोड़ी है इसने मटकी फोड़ता है ना और तो कुछ नहीं फोड़ता ना ये फुदल बखबख किये जा रही हूं अरे भावी आगी वह खुद देख लेंगे कि मैं कैसा हूँ चलो भावी जली से टीका लगा चलो कि मेरी भावी मा तुम्हारा पाव इसलिए चुआ कि तुम मन गई हो मेरी भावी और तुम्हारे हाथ में है घर की चवी मतलब है अता है कि म किसली दाट आप मकर अपकर나ा है सार गाव जालता है कि मैं कितना शरीफ आदमी है में चलता हूं that me कि अब आप कि कि अब आपकर कि यह खड़ा है यह कर तिलक लगाएगी तुझे चलिए बैट आपी को मालूम होना चाहिए हमारा मुकाम गोविंदा से भी उचा है अम धरम भाईया के दोस्त भी है और भाई भी और सबसे उंची भेंट लेकर आएं असली सोने का है यहार असली माल पाने के लिए कोछ तो महनत करनी पड़ती है अरे काही नकरे दिखा रहे तु मालूम है तो गाव का जमिनदार है बैटनी के हाँ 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 हमेशा गले में जूलता नजर आना चाहिए कर दे तिलक बहु यह मेरा बेटा बना हुआ है हुआ हाँ हुआ हाँ हाँ हुआ हाँ कि लिएगर अ हुआ है आवे फैजिंच अविया दर्वाजा को दर्वाजा खोलो दर्वाजा खोलो हमारा कुछ रह गया है वह बावी भावी मुझे से क्या परदा तो बड़े और वुडों से बुडों से बैसे करना है बाहर निकल दर्वाजा खुल गया माय अंदर था दर्वाजा खुल गया कोई बात नहीं बाहर जो अच्छा गुड़नाइट एपी स्वागराथ बेस्ट अफ लक जम किया और सुनो कोई कितना भी दर्वाजा ठोके दर्वाजा खोलना नहीं और मैंने जो धूद दिया ना दरूर पी लेना मायने उसमें नीन की गोलिया मिला रखिये पी लेना अब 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 गय काम से बोरी दुलनी अने डाल दिया दिल पे डखका चिल्मन से दिखा के जल्वा जालिम ने कर दिया घाल जालिम ने अब लुके पठे कमार कदे दर्मू के हां अगया और हम साले दिल मसौश करें प्रंटू किस्तू चिल्टू दिल मसौशने से क्या फाइदा करना बाबू आप देवर तो बानी के दीरे दीरे उंगली पकड़ते पकड़ते पहुंचा पकड़ो अरे इतना सबर कहां है हम तो सीधे पहुंचा की पकड़ लेंगे अगया है अब पाए लागू भाजी भाईया को खाना खिला के आ रही हो क्या तुम्हारे भाग पर भी तरह साता है भाजी ऐसी पूलों जैसी कोमल काया और यह चिलचलाती धूप में तुम काम कर रही हो कसम से भाजी हमें अगर भगवान मिल जाए तो हम उसकी ऐसी तैसी कर दें मतलब भगवान से भी चपर हो तुम और नहीं तो क्या अचा भाजी अब तुम ही न्याय करो हमारे पास इतनी बड़ी हवेली है जिसमें मकमल की मुलायम मुलायम सेजे हैं जिस पर अपनी भरपूर जवानी लिए हम राते करवटें बदल बदल कर काड़ते हैं और इधर तुम इतनी नाजुक काया लिए हुए धूब में जुलत रही हो और जी लाओ तुमारा बोज हम उठा अरे नाराज हो गई हम तो तुम्हारे देवर ही हैं गोविना के जैसे तुम तो जानती हो जानती हूं मगर तुम नहीं जानते के देवर भावी का रिष्ठा मा बेटे का रिष्ठा होता है औरे राम-राम-राम भावी मीरे खायाल आतो भात-पवित्र सेबावी जीपने छोड़ाता हूं हुआ है एक नहीं दिन ततं है एक घंटे से तुम्हारा इंतजार कर रहा हूं कहां थी तुम्हाजी के पैर दबा रही थी ओहो माजी के साथ तो पूरा दिन बिताती हो कम से कम रात का वक्त मेरे साथ बिताओ कि मुझे अधाय तरह चाहिता है करने क्या थी तुम्हारी अधाएं तो मज़े परबात कर तो त्यहे था कि इस जरूरी काम आपड़ा था और मां कह रही थी कि तुम भावी को लेकर कहां जा रहे हो तुम मुझे जाने कि मेना ना दिल ब्लीज ठीक है काम है मुझे शेयर में तुमी ले जाओ नहीं अब भी कहा से ले जा रहे हो तो कल सुबा सुबाइब फोर में तयार हो जाना मैं लेने हाँ अभी सो जाओ जाई रही हो वो गुट नाइट तो भूला भूली यह गुट नाइट चली दरादा बन करें तो आ जाए गंदर बन नहीं करोगे तुम्हें अधर गया अधर जीती रहो बेटी चीठी ना तार ने टेलीफून यह तुम्हें आज़ी करों और पीताजी बें प्लेटी रहे पड़ाए धर गीठा कौं आया है जी बाफुजी चाय पानी का बंदो बस करो पवित्रा और गुबिंदा है जीता गुबिंदा तो ठीक तो है तेरा घर कैसा है तेरी सास कैसी है सास नहीं वह तो मेरी मा है माँ सच वह मुझे इतना प्यार करती है कि कभी किसी बात की कमी मैसस नहीं होने देती है वह घर नहीं सवर्ग है सवर्ग और बापू गोविंदा मेरा इतना ख्यार रखता है कि बस पूछो ही मत तुझे खुछ देखकर दिल को तसली हो अगवान गीता को भी तेरी तरह का घर दे दे तो मेरा यह जीवन सफल हो जाए बापू गीता और गोविंदा की जोड़ी कैसे रही की अरे बेटी तुने तो मेरे मूँ की बात है ऐसा हो जाए तो क्या बात है फिर तुम्हें सीधा गंगाशनान की जाए बापू खोविंदा आज मैं तुम्हें ऐसी चाय पिलाऊंगी कि तुम्हें जिन्दगी भर याद रहेगा एक चमच नमक एक चमच नहीं दो चमच मिर्ची यह लीजे आपकी चाय जी जी नहीं मैं घर से पिकरा रहा हूँ घर में तो रोजी पीते हो यहां भी पीलो आखिर आप तो हमारे महमार है अच्छा आखिर अच्छा ठीक है ठीक है तो पीले ता हम आभी क्या आद करेंगी यह मैट की बिताओ बैठी ना थैंकियो हाँ हाँ कर दो कि आ थे करने वर्यूंद प्रभाए आज में अच्छे अच्छान कशाद दो हुआत कर दोना आफ समय बैदी भार इस दोस्तम करूंत बाट वटकर इसमारे कभी आयेगा है आपको इससे ज्यादा चाह पिला रहाओ अजी आप चाय तो क्या जहर भी पिला दे तो हस्ते-स्ते पिजाऊंगा ऐसे आपकी चाय किसी जहर से कम नहीं थी फिर भी देखे हाजरा हूँ ठीक है भाई ठीक है पी लेता हूँ नहीं तुझे मेरी कसम आपकी लेता हूँ क्षेट आपकी लेता हूँ तो है मेरी रादा कोविंड़ तेरा रिष्ण गानाईड़ तो है मेरी रादा तेरे बीनाओ जीवन मेरा, राधा फिलकल आधा, ओ राधा Govindah, तेरा किशन का नहीं तू है मेरी राधा ओ रादा को बिंडा तेरा किशन के नईया तू है मेरी रादा जाती कहो है इटला के गोरी तुझ से बंदी है साजो की दोरी मत्की में मांखन की चोरी तू जानती है ये है मेरी कमजोरी मार डला गोविंडा तेरा किशन के नईया तू है मेरी रादा गोविंडा तेरा किशन के नईया तू है इटला हुआ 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 है हुआ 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 है हुआ हुआ है मेरे ही दिल के घरकन बनाया है रभा हुआ हुआ है हुआ हुआ है तेरा किशन के नईया तू है मेरी दादा हुआ है हुआ है हुआ है हुआ है क्या हुआ हुआ है माजी माजी आख में कुछ कच्रा चला गया क्या हो बहुत दरत कर रहा है इधर आके बैट यह मैं निकाल देती हूं लो इनसे मिलो यह कच्रा निकालेंगी हट यह मुट्टी पर चावाई धाई गंटा साफ करने के बाद इनके हाथ का चावल खाओ तो उसमें चावल कम और का कुछ समझ भी निया हाँ इसे कहते हैं कि हैं गृम का डाल करा सक्षा डाल थे इस इंगाड गाली कचरा होता है वो बड़ी-बड़ी मुसीबत खढ़ी कढ़ लता है इसलिए जब भी मुझे कचरा नजर आता है मैं वसे निकाललता हूँ शाप कढ़ता हूं अइसे लाए से मेरी अहे नेकालो अभी अब गया ही नहीं तो निकालेंगे कहां से, चलाट, अढ़ी अढ़ी आधिया, मैं अंदर हूँ अरे, भॉजी पढ़ा शहर से आपके लिए बहुत बढ़िया चंदेरी साडी लाए थे अब अपने सर पे लगाने के लिए कोई बगेर बास वाला तेल भी ले आता कितना पास मारता है ये साडी हम नहीं लेंगे और आएंदर हमारे लिए कुछ नहीं लाना देखो मा, भॉजी पे हमारा कोई अधिकार नहीं है धरम भया के पुन्य प्रताप से अब हमारी पांट बसें दोड़ेंगी अच्छ यह से परमिट लेके आ रहे हैं अबे खुद तो पाप करता ही है मा को क्यों पाप का भागिदर बनाता देखो मांजी इसने भीरा में गाली दी हमारी खुशी में तो यह खुशी नहीं होता मांजी यह खुश नहीं है तो क्या हुआ मैं तो खुश हुआ ना चल अंदर चलकर आराम से बैठेगे गोविंदा इसका घर में आना जाना बनने ही हो सकता अरे भावी अब तुमने आग्या दे दिये तो देखो मैं क्या करता हूँ इसका आना और जाना तो क्या इसका खाना पीना उटना बैठना नाना धोना सब बन करवा दूँगा यह साड़ी अपने लिए और अपने कुछी लाइड़ा धन्ना भावू क्यों दुनिया कुछ आ रहे आधी रात को क्या कश्ट है सरकार कुछ हमें भी तो बताओ हमारी बैसेती करदी गई सत्रा सव रुपाय भूग के दमदमाती चंदेरी साड़ी लायत है मगर चुआ तक नहीं अरे मो दिखाई पे दस आजार के हार के बली चड़ा दे प्राश तक नहीं पहना और रात सती सावित्री बनती है पाबी अरे बहन जी कैसी है आपकी ट्रांस्वर हो गई हम लोगों की यहां पोस्टिंग हो गई है वो थाने का चास समालने चलेगे और मैं यहां आ गई लेकिन गुविंदा यह सब क्या नोटंकी हो रही है यहां रादे शाम की प्रेम लिला को नोटंकी का नाम देकर गडबड कर रही है ना आप बढ़ जाए अरे बढ़ जाओ बढ़ जाओ तो हम कहां थे हम यहां थे हम यहां चाटू हमें भीतर नहीं आने दोगे क्या बिलकुल भीतर आने नहीं मिलेगा अज से इस घर के कायदे और कारून बदल गए है बार के लोग बैटक में बैट हैंगे चलो जो आदमी तेल लगा के चपट कंगी करता हो वो शरीफ आडमी हो बैटक वैसे तेल कंसा लगाते हो बाइटक को होगा, तो पबलेक को होगा आज यार बाइटक में बैटो, आऊ, दूर, दूर जैके भाहीया और माँ घर में लग और रहाम को यह एंट्री मिलती है रावन को नहीं? मैं रावन लाए नहीं, तुम रावन कैसे? रावन तो बहुत विद्वान आदमी था, तुम अब हमें सक्षा मत दो, धरम भाइया मेरे कहे बगेर कदम नहीं उठाते मां अपने मुगा निवाला निकाल का मुझे खिला देती है, तुम मेरा अपमान करें लिए बावी तुम यह बैठने के लिए तू कह रहे हैं गाव में घर तो गंदे कदम से बचा गंदा तेल लगाता हाथ रोना पड़ेगा यह क्या कह रहे हो तुम हम सच कह रहे हैं भाईया पिता जी नहीं रहे घर के एक दम एकलोते हैं इसलिए तुमको बड़ा भाई मांते हैं पिन मांके बच्चे उमारी मां ने हमें अमम्ता दे दी तो हम तुमारे घर आ गएंगे बहुत पहसे धियों गहीं यह तुम्हारा आपमान नहीं हमारा आपमान है आप मान को विल नका यह अपना रिजल्ट लेने गया है अब हमें इस घर का मुख्या क्या जो इसके बनाए कानून पर हमें अमल करना होगा आखिर बात क्या है मुझे में तो कुछ बता बात यह मा की धानेशवर आपकी इजद करता आपका आशिरवाद लेने आता है इस गाव का इजद्दार आदमी है वक्त बेवक्त काम आता है उसका अपमान करके गोवंदा ने उसको घर से बाहर निकाल दिया क्यों यह जूट है और उसवक्त घर में मौझुद थी उसने उसे बैठक में बैठने को कहा था और वैसे भी परपुरुष को पराए घर के चौके तक गुसना नहीं चाहिए मंदूर है मान गया है तुम्हारी बात लेकिन जब रहीम इस घर में बिना रोक तोक के ना चुरगा सकता है तो उस मेरा दोस्त है मेरा भाई है आपका दोस्त बना रहे है मगर हम और दोसे दोस्ती न गाधिया गाउं की सब ही और दे कहती है कि उसका चरितर ठीक नहीं है मैं सब जानता हूं कि कौन-कौन सी औरते यह बाते करती है यह सब मिली बगत है एक शरीफ आदमी को यूही बदनाम क अधिया जा रहा है गोविंदा की तरह उसका नाम किसी लड़की के साथ नहीं जोड़ा आज तक है का मैं यह मिल्चापर गोविंदा पास हो गया है क्या बात है विज्दयर को इस घर में कदम नहीं रखनेदे तो जिस तरह रहीम तुमको प्यारा है उसी तरह धानेशवर हम को वह चूले चौके तक जा सकता है और मैं जो इस घर का बड़ा हूँ मेरा दोस्त नहीं क्यों भाईया इस इलाके में दस तस को सदूर तक लोग जानते हैं कि रहीम किता शरीफ हादी है मतलब यह कि तुमने क्या दिया कि यह शरीफ है और धानेशवर नहीं और अम्मान लें घुद्ना तुम हद से बाहर जा रहे हो भाईया गुस्ता ठंडा करो हमें देखने से अगर तुम्हारा जी जलता है तो आएंदा इस घर में हम कभी नहीं आएंगा लेकिन हमारी एक ही हिलती जा है कि गोविंदा और आप दोनों एक ही लहू एक ही मा के जाय हो मुसीबत में न मैं काम आऊंगा न धनिश्वर काम आ मैं है तुम ने दूसका अफमान किया है तुमको उससे जाकर माफी हांगनी होगी तब रहीम इस घर में आ सकता है मैं दुम्हारी काने website किसी के ब्यक्र कढ़ों पर नाक रगार सकता हूं सिर्फ तुमारी कहने पर अपने सीने पर श्क्ती जहैल सकता हूँ यह उन्यों वो कमीना एक कुत्ता है नीचे साला को भाया मुझे गलत मत समझो मैं तुम्हारा भाई हूँ भाई कोई दुश्मन नहीं हूँ कोई दुश्मन नहीं हूँ मैं तुम्हारा वाह नान की मजा आ गया तका गई प्रेंटु किंतु चिंतु इससे आपको क्या मिला आगे आगे देखो धरम और गोविंदा के इस घर का होता है क्या एक्जाम में पास क्या हो गए मुझसे मिलने तक नहीं आए बोलो क्यों नहीं आए कितने बेज़ें थे हम मैं बहुत परिशान हूं गीता भाया ने उस कमीने धनेश्वर के मज़े से उससे बोलना तक छोड़ दिया है यहां तक के यहां तक के देखते भी ने मेरी तरह भाई से भाई का कभी जगड़ा होता है क्या आज नहीं तो कर जीचा जी का गुस्सा उतर जाएगा और फिर सब ठीक हो जाएगा चल मोटू तका महार आई तो देखो कुविंदा गीता लेला मजनु की तरह महपत की कमड़ी गेर रहे हैं अब गीता को पवित्रा बना दूंगा तो कैसे गीता को पवित्रा कैसे बनाओ गया पैसे मत पूछ गीता और पवित्रा में फर्क ही कितना है अब मेरी गोली गीता के कंदे से चलेगी और गायलों की पवित्रा कमीने खुत्ते नाराइक तेरी यह मजाल मारो मारो भाईया और मारो हमें तुम जान से मार डालो ऐसा पवित्र द्रश्य देखने के बाद हम तो खुदी जिंदा रहना चाहते जूटे में तेरी जबान खीच लूगा ऐसी गंदी बात करते हो शर्म नहीं आई तुझे अरे भाईया आजकल तो सथ बोलना ही पाप हो गया हम तो आए तुम्हें आगाह करने और तुम हमें मार रहा अरे तो लुटने ना घर की सथ याद रखना अगर यह बात सच नहीं तुम मैं तुझे जान से माटा लूगा तुम मैं सचाई देखने की हिम्मत है अगर है हिम्मत तो आओ मेरे साथ अगर एंगर देखने के अगर में यह बिल्यार को आख सब्सक्राइब तुम्हें और दुद्धेगी मैंगने डालके काय दूद्धेगी लात मारके और लड़की पप्प्ते धक्के मारके चलवाट जोड़वाट कुड़ तुम्हारी दिधी तुमारी दिधी यृए भाव बहुत गांगी नहीं की है। अभेक काशली रूप करें निए आप अपश्य पर दो आप इसा मत करो भी यह बहुत अनर्थ हो जाएगा इससे ज्यादा अनर्थ और क्या हो सकता है चुम्हें अपनी आखों से देख रहा हूं ला मुझे रे वालो देख तो मैं आज यह से ख़तम कर देता हूं आप घुझे में खूल कर देंगे तो क्या होगा भासी हो जाएगी उसकी मुझे परवार ही रुवा लोड़ों और भाई जाएगा में आपके बद्धाम हो जाएगी बीवी भाई सब मिल जाते मगर गई इस्ट नहीं मिलती भाई आप आप प्रकल्यूग आगया भाई आप इस पर आदमी भरोसा करें किस पर ना करें सब्सक्राइब माहा समान पही के साथ कुर्टा भाया भाया क्या मेरे रास्ते से कभी नहीं मुझे भाई कहते है तुझे शर्म नहीं आते तगाबाज नीच जलील कुत्ते मैंने अपना खून पसीना एक किया है सारा सुक्चैन तुझ पर निछावर किया है और बदले में तुने मेरी पीठ में खंजर खौब है यह क्या कह रहे है अपने गेरे बान में जाग कर देख देवर भावी का रिष्टा मां बेटे का रिष्टा होता है लेकिन तुने तुने उस रिष्टे को धबा लगा दिया है कमीने कमीने यह पाफी काम करने से पहले तुम में तुम्हारी दारू बोल रही है आपकी सौगन भाईया अगर आपके जगह कोई और होता तो खूल में नहां जाता है महीं सथे देगे करके Sherman कोई को मुझे निकाल लो अपनी अर्मान टुकड़े और खिल रहें करक्वे लेकिन लेकिन सती सित्हा जैसे मेरी भावी पर कलंग बता आ मैं पूशता हूँ इतना घिर उना इल्जान देने की तुम्हारी हिंध कैसे हुई ऊस कमीन धनेशवर की संगत में रहे कर कितने गेर गे तुम गेरं गेर पर से सीना जड़ित आज मसे तुझा लिगा सफोगा है किस राक्शा किन वो सवार होगे ये तुन पर एक ही मा के चाये होकर उसी के आखों के सामने अपने होन की होले के फेख दे ये गुलाडी में कहते हूं फेख दे फेख दे फट जा मा फट जाओ मा इसने तेरी कोक को कलंग लगाया है आज मैं उसे इसके लगु के साथ धाऊंगा आगे तुझे लगु की प्यास है तो पेजा लगु पी ले अपने खुस्से की आख मुझे शारत कर ले बेटे और एक भाई दुसरे भाई के लगु का प्यासा बने यो मैं हरकिस नहीं देख सकती मार दे मुझे मार दे मुझे मार दे बेटे मार दे मार दे मुझे करनी चला जा इस घर से अपना काला मू लेकर जा नहीं बैटे मेरे रोटे हुए तो इस घर से नहीं जा सकता है सुना भाईया तुमने मैं जा रहा हूं नहीं रहुगा मैं इस घर में हरे भाईया अगर तुम मुझे जांसे मार कर इस जमीन में गार भी देते ना तो मुझे कोई अपसूस नहीं होता मुझे कोई अपसूस नहीं होता लेकिन जाने से पहले मेरी बात हराद में से लोग यह मेरी भावी नहीं यह मेरी मा है राम ने लक्षमन में कभी न दुल बिठाया राम ने लक्षमन में कभी न दुल बिठाया भावेरों के कहने पे अपनों दूट गाया भावी मा के रिष्टे पे यह कैसा कलंग लगाया भावी मा के रिष्टे पे यह कैसा कलंग लगाया मा की ममना जीवी भावेर गल युट आया मेरे कलियो क्या या या अरे तुम कैसी मा हो सोतेली मा की तरह खड़ी तमाशा देखती रही और ये भाई ये भाई नहीं दुरियोधन है दुरियोधन मेरे भूल जैसे भाई को घर से निकालते हुए तुम लोगों कुछ जरा शरम नहीं आए बोलो जब क्यों हो और इस पिचारी बुली बाली गाई पर कलंक लगाते हुए तेरी जबान क्यों नहीं कड़ गई उसमें की नहीं क्यों नहीं पड़ गए और अब यहां बैठें किस की पाथ का मातम मना रहे हु जवाब दो बीडी ऑरत के पास असमर की सिवा और क्या होता है अच्छा होता यह सीता की तरह लोगों की लिए मेरी भी अगनी परिशा ले लेटे कर गर में मर जाती कमसे कम यह तिन तो नहीं दिखने पड़ते हैं पता नहीं किसने लगाई बिच्चारा गूमेंदा, उचारे कहां बटक रहा होगा जोड़ो, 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 मेरी बेटी का मत लेके जाओ, मैं तुम्हारे पाओ बढ़ती हूँ अब अगर तुम लोग ने मासूम और पर हाथ उठाया तो तुम्हारा हाथ काटकर गले में लटका दूगा अपनी अपनी बंदू के फेक कर भाला जाओ, अगर किसी ने होशारी करने की कोशिश की तो गुली मादूगा अगर भाग है साले बेटा तु तो शक्ति का उतार है, अगर तो वक्त पे ना आया होता तो ये घर परबाद हो जाता है भगवाद तेरी उमर सो बर इसकी करें अपन तो तेरे को दुश्मन समझा था मगर तुम तो दोस्त निकले यार, माफ करना दोस्त अपने जिन्देगे में किसी से दुश्मनी नहीं हाँ दुश्मनी है तो बुरा इसे बदनियती से है लेकिन तुमने मुझे दोस्त कहा है तो मेरी एक बात याद रखना हमारा देश, हमारा धर्म, हमारी संस्कृति हमें यहीं सीख देती है कि जब भी किसी की मा, बहन या बेटी की इज़त लुटी चा रही हो तो मर मिटना लेकिन उसे माफ मत करना जो माफ कर दे, वो कायर है, बुस्तिल है वो एक पहट का भाई नहीं, एक बेटी का बाप नहीं अपनी मा का बेटा नहीं, इस धर्ती का बेटा नहीं हाँ दोस्त, कुछ ऐसा ही है, किस पत्ति मुझे बिल्कुल तर्बदर का बना दिया है मुझे खुद मालूम नहीं, कि मैं कहा जाओंगा, क्या करूंगा बेटा, तुम जैसे फरिष्टे को तो मंदिर में बिठा के बूजना चाहिए बाजी, मुझे पत्तर को कोई मंदिर में बठा कर क्या पूजेगा मैं तो खुद एक मंदिर का ठुकराया वह इंसान हूँ अगर ऐसी बात है दोस्त, तो आज के बाद तो मापून के साथ रहेगा हाँ बेटा, दीदी, यह सब कैसे हो गया दीदी धरम भाया तो गोवंदा से इतना प्यार करते थे, तो फिर गोवंदा इस तरह घर छोड़कर क्यों चला गया लगता है भगवान हमसे रूट गया है जिस घर में खुशियों के फूल बरसते थे, वहां अंगारे बरसने लगे और उसकी लपीद से मैं और गोविंदा दोनों जुलस गए, एक गोविंदा ही था, जिसे मैं अपना सुख दुख कहकर मन हलका कर लेती थी गीदा जाने से पहले तुमसे तो मिला होगा, कहां गया है वो नहीं, परना मैं उससे हर्गिस नहीं जाने देती, कभी नहीं लेकिन उसने तो मुझे भी पराई समझा, वो एक आई कितना कठोर की हो गया दीदी अच्छा, मैं चलती हूँ अच्छा, मैं चलती हूँ झालती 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 हूँ कर दो कर दो कर दो कर दो ये लो काज, ये लो कनम, दिल में मेरे लिखना सनम के तुमको हमसे प्यार है, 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 के तुमको हमसे प्यार है हुआ जोड़ो हाई छोड़ो गलम मेरे लगू से लिखलो सनम हमको तुमसे प्यार है हमको तुमसे प्यार है हमको तुमसे प्यार है हमको तुमसे प्यार है आ Win ऐरीररीर्णी ओडंे येर्लो काऊेस येलो कलम पर छोडुकाँस छोडुकलम कर दो कर दो कर हम तुमसे दूर जाए अरे लोट ना जाए पर लोट ना पाए तो का दूर चाओगी याद तक ना हाओगी अरे ऐसी बाती क्यों करते हो मुझे डरा कर क्यों असते हो क्या रूलारा ठीक है यू सरारा ठीक है तुम तो पाकस हो गई हाओ मैं तो यू ही छूटी बातें बोल बैठा अरे छोड़ो छोड़ो येलो काज येलो कलम अरे छोड़ो काज छोड़ो कलम क्या जाओ क्या ज़द पाकस फ्यूबो फ्यूबो यूबभो मेरे सांसे मेरा जीवन तेरा दिल है और मेरी घर रखन सांसा हम चले सांसा हम रुके मांग देरे मैं घर रूंगा और तुझे सुहागन प्यार अपना तुझे को देगे प्यार अपना तुझे से लेके इस जमी से आसमा तर तुझे मीरा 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 उस जहां तक अरे छोड़ो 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 काज छोड़ो कलम मेरे लगू से लिख लो सनम छोड़ो काज छोड़ो कलम मेरे लगू से लिख लो सनम हमको तुमसे प्यार है हमको तुमसे प्यार है हमको तुमसे प्यार है हमको तुमसे प्यार है मेरे लबू से लिख लो सनम मेरे लबू से लिख लो सनम। मेरे लबू से लिख लो सनम। तुम इस तरह कहाँ चले गए थे गोवन्दा। भाईया ने जिस तरह से बेज़जद करके मुझे घर से बाहर में गाला। मैं किसी को मुझ दिखाने के काविल ने रहा। नहीं गोवन्दा ऐसा मत सूचो भगवाब भरोसा रखो सब ठीक हो जाएगा। अब मैं तुम्हें कहीं नहीं जाने दूंगी तुम मेरे साथ ही रहो गया। नहीं गीता अभी तुम्हें चेनी के साथ उसके गाव कंगापूर मेरा रहो। क्या तुम्हें गयर समझते हो। नहीं गीता यह बात नहीं। लेकिन सबसे पहले मुझे इस कमीने के साथ ही साथ किताब करना है। जिसने हमारे घर को अग लगाई। दरम भाईया। दरम भाईया। घर में कोई नहीं है। अच्छा घर में कोई नहीं है। अब धरम भाईया खेत में गए होंगे। माजी मंदिर में गई होगी। अरे क्या बात है पवित्रा भाईया। बड़ी उदास नजर आ रही हो। अरे हमसे कहो हम भी तो गोविंदा से कुछ कम नहीं है। तुम तो गोविंदा के फाओं की धूल भी नहीं हो। चले जाओ यहां से। भाईया वैसे बड़े दुख की बात है। बिना इजज़त यही इज़त निलाम हो गई। अब अगर मैं तुम्हारी इज़त ले लो भाईय। तो मुझे आज कौन रोक सकता है। चुड़ने मुझे, वापी नीर सकत ऑगर मैं, मुझे रामीने। मैं तुझे जिद्धा नहीं चुड़ हुई धनेशोर, धनेशोर, अरे कहा जा रहे हो, अरे रुखो तो सही हाँ, क्या बात है धनेशोर ऐसे क्यों, अरे, क्यों रो रहे है तुम लो, क्या हुआ बेटे, तुने गोविंदा पे चुटा कर लंग लगाया, आस्तीर का साफ तो वो पापी धनेशोर है आज उसने अपनी घर की इसदर पर हाट डालू माँ, यह क्या कह रही तुआ? सच कह रही हो, बेटे अगर मैं नहादी, तुम आजे नहीं चुजाता द्धनिशोर, मैं तुझे जिन्दा नहीं चुडूँगा द्धनिशोर द्धनिशोर किलने तु हराम खोड द्धनिशोर इसद सबस्क्राइब करें, जिए फार माना, को तुझे नहीं चुजाता जुन आज मैं तुझे नरहीं चुरूँगा धनिशोर धनिशोर द्धनिशोर कहे धनिशोर वो तु सुमसी नहीं घेंदनिशोर तुझे नहीं मालूँ ऑशषी आ ऑञरशोर क्या चोड़ता हूं मुझे कुछ नहीं बना जी नहीं बना कहा भागेगा तू दानीच्वर कहा हुआ कि यूटी के भी पर निकल आए हैं वो यहां आया था मुझे मारने अरे वो मुझे क्या मारेगा मैं खुदी उसे मुर्दा बना दूंगा और कोई सबूत भी नहीं मिलेगा थानेशोर से दुश्मनी का मज़ा थानेशोर अगा कीदे दुट् सुट। तरी सुट। तरी सुट। तरी सुट। तरी सुट। पवित्रा रानी, अब तेरा क्या होगा? बापी, इस अब क्या हो गया? किस की नजर कहा गई मेरे बाईया को? किस ने मारा बाईया को? बापी, इस अब क्या हो गया? बापी, इस अब क्या हो गया? बापी, आदियारे, तुने ही मेरे साथ को चड़े! इस अब क्या होगी, मैं तेरा को चाहती हो! आजी मुझे चोड़ दू, आजी मुझे चोड़ दू! तुम्हें नहीं मालू तुम्हारे घर पे दुखों का पहाड तोट पड़ा है चेलू तुझे मेरी दोस्ती के किसम कह दे के जूट है नीता गटा लिग रहा हूं मैं है दोस्त और आज एक बाद गोता हूं उस हरामजादे धनेश्वर को खत्म कर दे जिसने तेरे भाई का कतल किया है यह ले गोईंदा उड़ा दे उस हरामजादे को मेरे जीते जी मेरे भाई का खून बै गया कसम है मेरे भाई तेरे खून के बहेवे एक किर कत्रे की उस असीर के साब का सर मिट्टी में लोन दूंगा धनेश्वर को गाते कुछ से गोविंदा तेरा काल बन करा रहा है आँ अधनेश्वर की शान में गाव सब को गा कर सुनाओ कि धनेश्वर धरम का उतार है आज से तू गोविंदा के महफिल मनाई मेरी महफिल में गाएगा हमने जब भी गाया है खुदा की शान में गाया है खुदा के नेक बंदों के लिए गाया है तेरे जैसे नीच और कमीने के लिए गाकर मैं मालिक के शान में गुस्ताखी नहीं कर सकता समझे कोविंदा के वफादार कुटे इससे पहले के मुझे बहुत गुसा आजाए गाव मुझे खुदा समझ कर गाव मेरी शान में गाव शान तो इमान वालों की होती है कुटे तेरे पाप का घड़ा भर चुका किसी भी वक्त फूटने वाला है समझे बहुत जली कितना वाला है धन्ना बाबू इस दरा इज़र पर देखिये तुझे मैं अभी मार के रंग में भंगनी डालूँगा पहले उस हसीना के साथ माज मजा करूँगा फिर तुझे चांद से मारतुगा अरे चल चल मरगे मारगे वालों मारा मारी चोड़ो इस बरपूर बन खाती जवानी से नाता जोड़ो यह कली कश्मीर से चली भपाल में पलियर आपके गोश्च में खिलेगी खिलेगी अच्छा यह तो बिजली है बिजली ए बिजली तरा चमक कर दिखाओ ना जोश है उमर्या में लोच है कमर्या में जोश है उमर्या में लोच है कमर्या में गुंगरों के बाने हैं हचाने वाला चाहिए ए मैं हूँ एक बासुरी बजाने वाला चाहिए जोश है उमर्या में लोच है कमर्या में लोच है कमर्या में गुंगरों के बाने हैं हचाने वाला चाहिए मैं हूँ एक बासुरी बजाने वाला चाहिए मैं हूँ एक बासुरी बजाने वाला चाहिए मैं हुप एक बासुरी बजाने वाला इंटोड़ा एक मैं है उमर्टैट्ड़ा इंटोड़ा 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 आज़ा आजबा आज़वा इंटोड़ा पूल मेरी बगिया में खिले हैं बहार के दाने जैसे बिखरें आपली या नार के गोरा गोरा रूप है चार्दरी की रूप है चांदली की धुप में नहने वाला चाहिए मैं हूँ एक बासुरी बजाने वाला चाहिए मैं हूँ एक बासुरी बजाने वाला चाहिए मैं हुआ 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 है मेरे अंगोंग में शराब का हुमार है किसके दिल में प्यास जगियां के जाने घूट भारे किसे तलाइए मेरे मुं एक बासुरी बजाने मला चाहिए दरेश्वर कुट्टे भूल गया कि जिस इंसान का तुने कतल किया उसका लहू अभी तक जिनदा है मेरा लग इतना सफे नहीं वा कि अपने भाई की मौत का बदला नो ले सको पग्राई से पग्राई जाने लगपाई कोईंडा भावी का बदलाल है रहे मेरा भाई मध्यार को फिन्दा ये सब क्या हो गया भावे ये सब क्या हो गया ये सब क्या हो गया देखा बेटा तेरे जाते ही सारा घर उजिन गया अजिन्दा नहीं छोड़ूगा उसे इमा जिन्दा नहीं छोड़ूगा जान से मार ढालूगा उसे जान से मार ढालूगा उसे अपने आपको मेरे हवाले कर दो नहीं बीटा यह तुम क्या कह रहे हो इस नहीं की को गोली मार कर कानून को हाथ में ले लिया है यह नहीं हो सकता अगर कानून के इतने सचे पहरेदार हो तो जाकर धनेशवर को गिरफतार क्यों नहीं करते एक हत्यारा पुलीस और उनकुछ जगमा देकर दिताहरे सीना तान के घूरा है आखिन क्यों उसके खिलाफ चुर्म का कोई सबूस नहीं जबकि गोविंदा ने भरे लोगों के बीच कोली चराई है देखो गोविंदा तुम्हारी बलाई इसी में है तुम आपने आपको मेरे जान देदूगी पच्पना मत करो मेरे रास्ते हर जो नहीं जा गोविंदा भाग जा जा मैं कि ते पर एक इसम मेरे भाई भाग जा मैं जाने दार साब पहतर हुता कि आप ये गोली इस काउं की हिफास्त के लिए चलाते हैं लेकिन आप जो का महापूरा आपका कानून ने कर पाया वो गोविंदा करके दिखाए लाज्या आप चलाईए गोली रूप क्यों गये चलाईए गोली मेरे सीने के पार कर दीजिए और अपने कानून कि आपको घंडा कीजिए इस घर का एक चिराख तो पहले ही बुझ गया और आप पूरे घर में अधिरा करना चाहते हैं क्या कैसे रिष्टेदार है आप लब कहा था आपका कानून जब मेरे सुहाग मिटाया गया आज तक मेरे पती का कादिल क्यों नहीं पका गया आपका थाओнов गजया है तो आव, ओजाए दो दो हाथ, बहुत खरूर है अपने आपर, अभी देखता हूं कितना दम है तुमारे बाजों में, दोल आव, बहुत खरूर है अभी देखता हूं कितना दूरू दोब देखता हूं कितना दोरू देखता है जाए हूं देखता है, अभी देखता है। कर दो कर दो तुम बहादर हो और बहादर होगी हम गदर करते हैं रौनकी बतिया सरकार तो रौनकी मरा नहीं हाद ही वो बतिया रौनकी के बच जाने से गोविंदा साला तो बची जाएगा साथ साथ रौनकी भी हमारा दुश्मन बन जाएगा इसलिए क्ष रौनकी के पार्श 33, ॅश्मन याद कर नहीं हो रौनकी यहाद होविंदा रौनकी यहद्पितन मार्श्ट अब तेरी रहुनक इस दुनिया में नहीं रहेगी मुझे माफ करना साइब रौनकी मर गया या ओ नो वोविंदा तुम अपने आप हिफस्त जा रहे हो वोविंदा माँगा परसाद लो मेरे बाई मा की शक्ती तुम्हारी रक्षा करेगी एस कष़चर कर दोंदेंसिया 9 इस तड्रूट है जो उपकॉएव इस अत Such हां मत करें मेरे दोस्त ये सारी दुनिया इसी शक्ति के इसारे परí दो तो क्या धनेश्वर जैसे पापी भी इसी शक्ति मा के बल्बूते पर धर्ती मा का सीना रोद रहें इंसानियत के पीट में खंजर घोप रहें और तुम्हारी ये मा तुम्हारी शक्ति मा आखे मीट कर सो रही है देखते देखते हमारा हसता हसाता सुकी संसारू जड़ गया लेकिन तुम्हारी शक्ति मा की पत्री लिए आखों में हासु तक ना है मैं नहीं मानता नहीं मांता इस शक्ति मां को वर अगर यह भी तुस्कत पापियां और शालिम conscious पनादिती हैं अंसलों को नहीं कि धर्ती पे जुल्म जब जब बढ़ता है तो मा की आखें कायरों की भीड में छुपे हुए किसी ऐसे सचे माई के लाल की तलाश करती है जो मा की पुरिक्षा की किसौटी पर खरा उतरे और शायद वो माई के लाल तुम हूँ क्यों मुझे इसी बात का तो दुक है कि में मा की कसाड़ी पर खरा नहीं उत्रा मेरे भाई तुम्हें शक्ति का इस्तिमाल डाकु बनकर नहीं बल्के एक मिसाल बनकर करना होगा मा तुम्हारे रोम रोम में शक्ति भर देगी अगर ये इसलिए भेजा है कि माँ को परणाम करो और अशीरवादियों जय अम्बे माँ कि कहां चुपकर बठाए जो है कि तरह चुपता क्या है कि लगता है भाग गया कुपता कहीं का सर्दार वह भाग गया सिर्फ माल मिला है मुझे माल नहीं मुझे धनेश्वर चाहिए बड़े साब मैं कहीं करने रहा मैं परबाद हो गया गुंडे को विंदा ने मेरा पुष्टेनी मकान तोड़ वोट डाला सब लूट लिया अब तो नौबत यह साब जान बचाने के अगर दिन्दा ड़केत यह पड़ी तो पुलिस की इसतका क्या होगा वैसे भी पुलिस की बदनामी कुछ काम नहीं है माई बाप क्या मतलब है तुम्हारा हमारी पुलिस सो रही है सो यह यह नहीं यह तो मुझे नहीं पता मगर भाई बती जावाद बहुत चल रहा है साब गोविन्दा का जीजाई हमारे थाने का इंचार्ज है और उसी की पना में हमारा सारा गाउत तबावना हिसाब तुम सच कह रहे हो बिल्कुल सच कह रहा हूं हुझ ठीक है मैं खुद वहां जाकर देखता हूं खदा आपको सव बरस की उमर दे एक खास बात और उसूर गल रक्षा बंदन है और गोविन्दा अपनी बड़ी बहन को बहुत मानता तो उससे राकी बनवाने जरूर आएगा आप वहीं उसे पकर सकते हैं पुलिस को शक है कि तुम बहन के घर पर राकी बंदवाने जरूर जाओगे इसलिए वहाँ पर पुलिस का कड़ा बंदोबस्त है मैं और मेरे साथ ही भी तुम्हारे साथ चलेंगे नाई विकरम मैं अपने लिए तुम लोगों की जान जोखम मेंने डाल सकता एक मेरी बहनी तो है जिसने हमेशा मेरे साथ दिया है मैरा की बनवाने जाओँगा और अकेला जाओँगा हे भगवान एक भाई तो मेरा तुने पहले ही चीन लिया अब गोविंदा की रक्षा करना कर दो झाल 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 कोविंगा कोविंगा देख पहें ना मैं आ गया कोविंगा तुम्हें यह नहीं आना चाहिए था भाईया तेवार तो बार बार आते हैं लेकिन जिंदगी तो तुबारे नहीं मिलती मेरे भाईया तुम्हें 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 जिंदगी उसकी बेहन से बढ़कर नहीं चल चल चली से राकी बांदी चल कीकी तो बंद वा चुके गोविंदा आप बदकड़ी बंद वाने के लिए तैयार बोजाओ खबरदार चाल आकी नहीं वरना सीना चल नहीं कर दूंगा जी जी मुझे बचा लीजे डाइ़ खुछ खुछंगar वरुज चा इता हुछंग ediyorum अटाइ़ ऑाइ़ हुछ MUR marked ख़ी इता teleउ neon मैं छो ममिन्दा रुच्ञ नहीं गवाली मारनोगा में छो तो अथधे एका नहीं टूले बार दूंगा यह घुच्ञोवीं परीप परीपने दिने मेटी नहीं सकता मैं जो इए कर चैनल नहीं आजया ंजया सकता आजया आजया आह जा एंक रुग रही दाओ आखे चलाओ बुराओ भाग गया स्टाला बुराओ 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 लाँ बुराओ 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 झाल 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 गोविंदा बगला क्या निकल गई हेकड़ी साले की एक एक करके मेरे सारे काटे साफ हो गए वित्रा रानी अब तो मुझे कोई नहीं रोक सकता बहु काई भैसो को अंदर बांदे लगता है तूफान आने वाला है जी मज़ा ए राव झाल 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 झाल, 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 झाल झाल, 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 झाल झाल, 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 झा तुम्ता सती सावित्री हो ना इसलिए हमारी बात नहीं मानी अपनी इसत का बचार में जलूस निकलवाया आज तुम्हारे दिवर जेल में सड रहे है और पती वूत्व परमेश्वर को प्यारे हो गए अम मुझे कौन रोकेगा कोई नहीं नहीं मच्छो मुझे मच्छो मुझे बच्छो चिला और जोर से चिलाओ जी बच्छा चिलाओ तुम्हारी यह आगाजे लाटकर तुम्हीं कड़ डराएगी यह पाप है देना भबू हमें आपके आगे हाँ जोड़ता हूँ यह पाप है यह पाप तुम्हां यह आपः श्यवाई झाल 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 झाल